स्टूडेंट, आज की वीडियो में बात करेंगे thermal stability of ionic compound. आपने याद रखना है nmdcat, etea और Ecat के अंदर आपका लाजमी क्वेश्चन आता है thermal stability से, चाहे वो आयनिक कंपाउंड हो चाहे वो कोवैलेंट कंपाउंड हो। लास्ट वीडियो के अंदर हमने कोवैलेंट कंपाउंड डिस्कस कर लिए थे, आज की वीडियो के अंदर हम आयनिक कंपाउंड की बात करेंगे। अब याद रखना है आयनिक कंपाउंड के अंदर आपको पता है एक होगा कैटाइन, दूसरा होगा एनाइन। आपने ये देखना होगा आयनिक कंपाउंड की स्टेबिलिटी के लिए एनाइन को आपने आइडेंटिफाई करना है एनाइन कौन सा है, फिर उसमें आपने आइडेंटिफाई करना है कि एनाइन मोनोटॉमिक है या पॉलीएटॉमिक है। ये बात आपने आइडेंटिफाई कर लेनी है, ठीक है। मोनोटॉमिक एनाइन है या पॉलीएटॉमिक एनाइन है। अब अगर एक कंपाउंड के अंदर मोनोएटॉमिक एनाइन है तो उसकी thermal stability याद रखना है इन्वर्सली रिलेटेड होगी साइज़ ऑफ कैटाइन के। बस इतनी बात आप याद रख लें कि एनाइन अगर मोनोएटॉमिक है तो कैटाइन का साइज़ अगर बढ़ता जा रहा है, कैटाइन का साइज़ बढ़ता जा रहा है वो लेस स्टेबल होगा। एनाइन अगर मोनोएटॉमिक है तो कैटाइन का साइज़ जितना स्मॉल होगा उसकी स्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा होनी है। In case of polyatomic anion क्या है कि thermal stability is directly related with size of cation. बस इतनी सी बात आपके माइंड में होनी चाहिए। पॉलीएटॉमिक के केस में कैटाइन का साइज़ बढ़े स्टेबिलिटी बढ़ती है, मोनोटॉमिक के केस में साइज़ ऑफ कैटाइन बढ़े स्टेबिलिटी घटती है, साइज़ ऑफ कैटाइन कम हो स्टेबिलिटी बढ़ती है। अब देखते हैं कुछ एग्जांपल आपके सामने रखते हैं, फिर आपको क्लियर होना। याद रखना है आपके nmdcat etea के अंदर जो क्वेश्चन आते हैं वो अमूमन Group 1A के एलिमेंट्स के कंपाउंड से आते हैं और 2 के एलिमेंट्स के कंपाउंड से आते हैं, 2A। तो 1A के एलिमेंट 2 के एलिमेंट को आपको याद रखना पड़ेगा। अब आते हैं, देखें आपके सामने मैं एग्जांपल रखता हूँ। आपको पूछा जाए lithium hydride, sodium hydride, potassium hydride, इनमें से कौन सा ज़्यादा स्टेबल है। अब देखें तीनों में जो एनाइन है वो ये है, हाइड्रोजन है, हाइड्राइड है, ठीक है। अब ये हाइड्राइड मोनोटॉमिक है, हमने कहा मोनोटॉमिक के केस में साइज़ बढ़े स्टेबिलिटी कम होती है, तो डाउन द ग्रुप साइज़ बढ़ता जा रहा है। सबसे स्मॉल साइज़ लिथियम का ये स्टेबल, फिर सोडियम, फिर पोटेशियम, तो इट्स मीन पोटेशियम वाला कंपाउंड लीस्ट स्टेबल होना है। ऐसे कुछ और एग्जांपल आपके सामने रखता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास है लिथियम क्लोराइड आपसे पूछा जाए, सोडियम क्लोराइड पूछा जाए, पोटेशियम क्लोराइड पूछा जाए, इनमें से कौन सा ज़्यादा स्टेबल है। तो देखें लिथियम का साइज स्मॉल है तो ये ज़्यादा स्टेबल, फिर सोडियम, फिर पोटेशियम। तो डाउन द ग्रुप याद रख लें स्टेबिलिटी घटेगी अगर क्या है मोनोटॉमिक एनाइन है। मोनोटॉमिक एनाइन है Group 1 में भी और Group 2 में भी डाउन द ग्रुप स्टेबिलिटी कम होनी है, ठीक है। तो टॉप के एलिमेंट ज़्यादा स्टेबल होने हैं, डाउन द ग्रुप स्टेबिलिटी घटती जाएगी। अब आते हैं पॉलीटॉमिक एनाइन की कुछ एग्जांपल को डिस्कस करते हैं। lithium nitrate है, सोडियम nitrate है, ठीक है, पोटेशियम nitrate है। अब आपसे ये पूछा जाए कि इनमें से कौन सा ज़्यादा स्टेबल है, तो अगेन क्या है कि आपने एनाइन को देखना है, यहाँ एनाइन पॉलीएटॉमिक है, तो पॉलीएटॉमिक के केस में हमने कहा था साइज़ जैसे जैसे बढ़ता जाएगा स्टेबिलिटी बढ़ती जाएगी। अब देखिए पोटेशियम का साइज़ सबसे लार्जर है, ये ज़्यादा स्टेबल, सोडियम का फिर फिर लिथियम, तो लिथियम लीस्ट स्टेबल है, पोटेशियम मोर स्टेबल है। इनके अंदर अगर आप नीचे जाएंगे रूबिडियम है, सीजियम है, तो सीजियम सबसे ज़्यादा स्टेबल होना है। ऐसे ही आप देखें, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए लिथियम सल्फेट, ठीक है, सोडियम सल्फेट, ठीक है, और पोटेशियम सल्फेट, इनमें से कौन सा ज़्यादा स्टेबल है? तो आपको पता होना चाहिए कि डाउन द ग्रुप पोटेशियम आ रहा है तो सबसे ज़्यादा साइज़ पोटेशियम का ये मोर स्टेबल, फिर सोडियम, तो याद रख लें। अब आपको शार्ट बता देता हूँ कि अगर आपके पास सल्फेट हो, nitrate हो, यानी ये माइनस टू है, ये माइनस वन है, कार्बोनेट हो, ठीक है, और बाइकार्बोनेट हो, इनकी स्टेबिलिटी डाउन द ग्रुप बढ़ती है, डाउन द ग्रुप स्टेबिलिटी इनकी बढ़ेगी, ये याद रख लें। Stability increases down the group, ठीक है। टॉप के जो मेंबर हैं उनके बाइकार्बोनेट, कार्बोनेट, सल्फेट, nitrate ये लेस स्टेबल होंगे। और दूसरी तरफ अगर आप याद रख लें, आपके पास अगर क्लोराइड हो, फ्लोराइड हो, हाइड्रोक्साइड हो, ऑक्साइड हो, ठीक है, इस तरह के कंपाउंड्स होंगे तो in that case stability down the group कम होगी, down the group stability decreases. तो ये एक शार्ट ट्रिक थी, आई होप आपको अगर ये मेमोराइज रही तो आपका etea और nmdcat का कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा।